तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, Ash vs ब्रदर का पार्ट टू मैं कल नहीं डाल पाया क्योंकि यूट्यूब की तरफ से थोड़ा इशू चल रहा था, लेकिन ट्यूसडे को जो है ये कंफर्म पार्ट आ जाएगा। और एक चीज़ मैं और बता दूं, वैसे मैं वीडियो शुरू करने से पहले कभी बोलता नहीं हूँ, लेकिन Ash vs His Dad का पार्ट मेरा कभी ज़्यादा आगे नहीं जा रहा है क्योंकि लोग शेयर नहीं कर रहे हैं वीडियो और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो भी शेयर कर दीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। और इंस्टाग्राम पर बहुत लोग फॉलो नहीं करते हैं तो वो भी फॉलो कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। तो अब Ash को म्यूटू को ढूंढना था, नहीं तो फिर अगर म्यूटू को नहीं ढूंढ पाया तो Ash कभी जीवन का जीवन नहीं ले पाएगा और आरकेएस आएगा पूरी दुनिया खत्म कर देगा। तभी Ash समझ आता है अगर मेरे को म्यूटू को ढूंढना है तो मुझे किसी से मदद मांगनी होगी जो म्यू और म्यूटू के बारे में जानता हो। तभी Ash कहता है गो से म्यूटू का पता लगाने के लिए। तभी गो बहुत ज़्यादा जांच करता है, फिर उसके बाद उसको पता चलता है म्यू और म्यूटू जो हैं एक जंगल के पास रहते हैं। तभी Ash और गो वहाँ पे चले जाते हैं जंगल के पास। Ash गो दोनों के दोनों बहुत म्यू और म्यूटू को ढूंढते हैं लेकिन वो कहीं पे भी नहीं मिलते हैं। तभी गो बोलता है Ash शायद मेरा अंदाज़ा गलत भी हो सकता है, क्या पता म्यू और म्यूटू यहाँ पे ना हो। तभी Ash बोलता है नहीं गो मुझे तुम्हारे पे भरोसा है और मैं आखिर तक का हार नहीं मानूंगा जब तक का मैं म्यूटू को नहीं ढूंढ लेता। तभी गो ये बात सुन के खुश हो जाता है। फिर Ash और गो दोबारा ढूंढने लग जाती है म्यू और म्यूटू को। फिर Ash देखता है कि एक पहाड़ के ऊपर बहुत ज़्यादा तेजी से धमाका होता है। तभी Ash कहता है गो चलो वहाँ पे पता नहीं क्या हो गया। तभी Ash और गो वहाँ पे जाके देखते हैं म्यू और म्यूटू लड़ रहे होते हैं। तभी गो देख के शौक हो जाता है, कहता है ये Pokemon फिर से लड़ने लगे। तभी Ash कहता है नहीं ये लोग लड़ नहीं रहे, ये लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। तभी Ash देखता है कि म्यू और म्यूटू कितने ज़्यादा ताकतवर हैं, अगर कोई जीवन का जीव ला सकता है तो वो इन्हीं दोनों में से कोई एक है। तभी लड़ाई चल रही होती है, उसी के बीच में म्यू गायब हो जाता है। तभी म्यूटू गुस्सा आता है, कहता है तुम फिर से चले गए म्यू, बीच में लड़ाई छोड़ के। तभी म्यूटू बहुत गुस्सा होता है। फिर Ash देखता है कि ये सही वक्त है म्यूटू से उससे मदद मांगने का। तभी Ash म्यूटू से मदद मांगता है लेकिन म्यूटू उसको मना कर देता है, कहता है तुम पहले मेरे से लड़ाई करो और अगर तुम मेरे से जीत गए तो मैं तुम्हारी मदद करने जरूर आऊंगा। तभी Ash कहता है इस बार मेरे को म्यूटू को हराना और जीवन का जीवन लेना है, यानी मुझे इसमें कोई भी लापरवाही नहीं करनी पड़ेगी। तभी Ash नहीं अपने एक बल्कि सारे के सारे छह Pokemon निकाल देता है, Gengar, Sceptile, Greninja, Lucario, Charizard और Pikachu. और गो भी अपने दो Pokemon निकाल लेता है, सिंड्रीज और इंटेलियन। तभी Ash और गो म्यूटू से लड़ने लग जाते हैं। तभी गो बोलता है म्यूटू को हम लोग हरा सकते हैं Ash. तभी Ash कहता है उसको अकेला समझने की गलती मत करना, उसके अंदर बहुत ज़्यादा ताकतवर है, वो हम सबको अकेले हरा सकता है। तभी Ash और गो के दोनों के दोनों Pokemon पिटने लग जाते हैं, सारे के सारे Pokemon. तभी Ash कहता है इसको हराने के लिए हमें हब हर हद तक जाना पड़ेगा। तभी Ash अपने लुकारियो को मेगा इवॉल्व कर देता है और Pikachu के साथ जेड मूव इस्तेमाल कर लेता है। लेकिन तब भी वो लोग म्यूटू को थोड़ा सा ही नुकसान पहुंचा पाते हैं और Ash सारे के सारे Pokemon हार जाता है, गो भी। फिर वहां से म्यूटू जाने लग जाता है। तभी Ash कहता है म्यूटू हमारी मदद करो। तभी म्यूटू कहता है जो शर्त थी उसके हिसाब से तुम हार चुके हो और अब मैं तुम्हारी मदद नहीं करूंगा। तभी Ash कहता है कि अगर आरकेएस आ गया तो वो पूरी दुनिया खत्म कर देगा। तभी म्यूटू कहता है तुम इंसान इसी लायक हो, तुमने पहले मेरे को भी कंट्रोल करा और मेरे से दुनिया में तबाही मचवाई, अब आरकेएस आ रहा है, सही कर रहा है, वो पूरी दुनिया खत्म करेगा और मैं अपने सारे के सारे Pokemon लेके दूसरी दुनिया पे चला जाऊंगा। तभी Ash कहता है मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने Pokemon की बात कर रहा हूँ, तुम तो अपने दोस्तों को ले जाओगे लेकिन बाकी के Pokemon उनका क्या होगा। तभी म्यूटू इसका कोई जवाब नहीं देता और म्यूटू वहां से चला जाता है। तभी गो कहता है अब Ash म्यूटू कभी नहीं आएगा। तभी Ash भी वहां पे रोने लग जाता है। तभी Ash कहता है अब हम जीवन का जूल कैसे आरकेएस को वापस करेंगे। तभी Ash और गो वापस चले जाते हैं कैंटो। तभी Ash कहता है अपने डैड से हम लोग म्यूटू को नहीं ला पाए क्योंकि म्यूटू हमारी मदद नहीं करेगा। तभी डैड कहते हैं अब म्यूटू को तुम नहीं ला पाए, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब अब ये जीवन का जीवन हम लोग आरकेएस को वापस नहीं कर पाएंगे और अब ये दुनिया का अंत नज़दीक है। तभी Ash के डैड कहते हैं लेकिन Ash हमें आखिरी तक का हिम्मत नहीं हारनी है। तभी Ash, गो और Ash के डैड देखते हैं कि Ash के डैड के सारे के सारे Pokemon बाहर आज़ादी से घूम रहे हैं और तबाही मचाए पड़े हैं। तभी वहाँ पे Leon भी आ जाता है और तभी Leon कहता है अब हम इन्हें कैसे रोकेंगे। तभी Ash के डैड अपने Pokemon से बात करने लग जाते हैं, लेकिन वो उनकी बात बिल्कुल भी नहीं सुन रहे होते हैं। और तभी Ash कहता है अब मैं ऐसे हार नहीं मानूंगा, मैं सारे के सारे Pokemon को बचाऊंगा और आखिरी तक लड़ूंगा। और तभी दिखता है Ash के डैड का बहरूपिया अपनी हवेली से बाहर निकल आता है और कहता है अब मैं इस जीवन के झील से आर्कियस को कमज़ोर करूंगा, आर्कियस को पकड़ूंगा और फिर इस दुनिया पर राज करूंगा। तभी Ash के डैड कहते हैं ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है। तभी Ash के डैड Ash, Leon और गो उसके सारे के सारे लेजेंडरी Pokemon से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन Ash के डैड के Pokemon बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होते हैं, जो Ash के, Leon के और गो के सारे के सारे Pokemon लगातार हराते चले जाते हैं। तभी Ash समझ जाता है कि अब ये मैच वो हार चुका है। तभी Ash की तरफ एक मोल्ट्रेस का फ्लेम थोड़ा आने लग जाता है, लेकिन तभी एक राइट से शेडो बॉल आता है जिससे अटैक दोनों के कोलैब हो जाते हैं और Ash बच जाता है। तभी Ash समझ जाता है कि वो आ चुका है। तभी Ash हवा में देखता है देखता है कि म्यूटू वहाँ पे खड़ा है। तभी म्यूटू Ash के आगे जाता है। तभी Ash कहता है तुम हमारी मदद करने आ ही गए आखिरकार म्यूटू। तभी म्यूटू कहता है ये गलतफहमी में बिल्कुल भी ना रहना, मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ के Pokemon को बचाने आया हूँ। तभी म्यूटू Ash की तरफ से लड़ता है और Ash के डैड के तीन Pokemon को लगभग वो एक तरीके से हरा ही देता है, रोक देता है, लेकिन म्यूटू भी अच्छा खासा डैमेज हो चुका होता है और तीन Pokemon Ash के डैड के उस तरफ तबाही मचा रहे होते हैं। तभी Ash के डैड कहते हैं कि अब ये कैसे रुकेगा, म्यूटू यहाँ पे तो उनको कौन रुकेगा। तभी वहाँ पे म्यू भी आ जाता है। तभी म्यू और म्यूटू मिल के लड़ने लग जाते हैं और Ash के डैड के सारे के सारे Pokemon को लगभग हरा ही देते हैं। तभी Ash के डैड का चारिज़ार्ड ज़मीन पे गिरता है और फिर म्यूटू शेडो बॉल बनाने लग जाता है चारिज़ार्ड को मारने के लिए, लेकिन तभी Ash के डैड सामने आ जाते हैं और कहते हैं म्यूटू इसको कुछ मत करो। तभी चारिज़ार्ड को भी थोड़ा अजीब लग जाता है। Ash के डैड को लगता है उनका चारिज़ार्ड उनके कंट्रोल में आ रहा होता है, लेकिन तभी Ash के डैड का चारिज़ार्ड वापस से अपने आपे के बाहर चला जाता है और फिर तुरंत Ash अपने Pikachu से आयरन टेल यूज़ करने के लिए बोलता है, जो उसके हेलमेट को तोड़ देता है और चारिज़ार्ड अपने नॉर्मल में आ जाता है और Ash के डैड की बात मानने लग जाता है। और फिर Ash के डैड कहते हैं चारिज़ार्ड मेरे कंट्रोल में आ गया, इसका मतलब ये समझ लो Ash तुम्हें जीवन का ज्यूल भी मिल ही गया। फिर Ash के डैड अपने चारिज़ार्ड से ड्रैगन क्लॉ यूज़ करने के लिए बोलते हैं। तभी चारिज़ार्ड ड्रैगन क्लॉ यूज़ करता है और सारे के सारे Pokemon के हेलमेट तोड़ देता है, जिससे वो उसके कंट्रोल से बाहर निकल आते हैं और Ash के डैड की बात की वापस से मानने लग जाते हैं। तभी बहरूपिये के पास एक भी Pokemon नहीं बचा होता है और वो जीवन का ज्यूल लेके भागने लग जाता है। तभी Ash उसको पकड़ लेता है और कहता है कि अब तुम कहीं भी नहीं भाग सकते। तभी बहरूपिया बोलता है तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें जीवन का ज्यूल दे दूंगा। तभी Ash कहता है तुम्हें जीवन का ज्यूल तो देना ही पड़ेगा। फिर Ash उस बहरूपिये को पकड़ लेता है और जीवन का ज्यूल उससे ले लेता है। फिर थोड़ी देर बाद सब कुछ ठीक हो चुका होता है, लेकिन अभी तबाही पूरी तरीके से ठीक नहीं हुई थी, हर तरफ कुछ न कुछ टूटा हुआ पड़ा था। तभी सब लोग देखते हैं कि आसमान में आर्कियस आ रहा होता है। फिर आर्कियस आता है और अपना जीवन का ज्यूल मांगता है। तभी Ash आर्कियस से थोड़ा सा वक्त मांगता है, कहता है जीवन का ज्यूल तो मेरे पास है, लेकिन अभी ये सब कुछ ठीक नहीं हुआ है, ये सब ठीक होते ही मैं तुम्हें जीवन का ज्यूल वापस कर दूंगा। तभी आर्कियस कहता है तुमने जीवन का ज्यूल वापस ले लिया, यही बहुत बड़ी बात है Ash, तुम्हें मैं दो महीने का वक्त और दे रहा हूँ, तुम ये सब चीज़ें ठीक कर दो और फिर मैं वापस आऊँगा अपना जीवन का ज्यूल लेने। तभी Ash कहता है ठीक है आर्कियस।
तो अब पूरे दो महीने बीत चुके थे और हर तरफ तबाही ठीक हो चुकी होती है। तभी आर्कियस वापस से आता है और Ash उसको उसका जीवन का जीवन वापस कर देता है। तभी Ash के डैड कहते हैं, Ash अब तो सब कुछ ठीक हो चुका है, अब तुम क्या करोगे? तभी Ash कहता है, मैं अब जाऊंगा, ट्रेनिंग करूंगा और आपसे वापस लड़ने आऊँगा और इस बार मैं Pokemon master ज़रूर बन के आऊँगा। तभी Ash के डैड कहते हैं, इस बार थोड़ी ज़्यादा ट्रेनिंग करके आना Ash, क्योंकि इस बार मैं तुमको बिल्कुल भी आसानी से जीतने नहीं दूंगा। तभी Ash कहता है, इस बार मैं आऊँगा तो Pokemon master ज़रूर बन के जाऊँगा। तभी Ash गो के साथ निकल पड़ता है ट्रेनिंग करने के लिए। तभी Ash बहुत दिनों तक ट्रेनिंग करता है। फिर Ash को लगता है कि अब वो तैयार है अपने डैड से मुकाबला करने के लिए। तभी Ash और गो वापस कैंटो के लिए निकल पड़ते हैं अपने डैड से मुकाबला करने के लिए। तभी Ash कहता है, इस बार मैं Pokemon master ज़रूर बनूंगा गो। तभी गो बोलता है, हाँ Ash, फिर तुम सबसे ज़्यादा ताकतवर हो जाओगे, तुम्हें कोई भी नहीं हरा पाएगा। तभी Ash कहता है, ऐसी बात नहीं है गो। तभी Ash कहता है, ऐसी बात नहीं है गो, ऐसे बहुत सारे ट्रेनर हैं जो मेरे से कहीं ज़्यादा ताकतवर ट्रेनर हैं और उन्होंने अभी तक वर्ल्ड कोरोनेशन सीरीज में हिस्सा भी नहीं लिया है, तभी मैं आज वर्ल्ड चैंपियन बन पाया हूँ, नहीं तो अगर वो लोग हिस्सा लेते तो आज मैं वर्ल्ड चैंपियन नहीं होता। तभी गो बोलता है, कौन है वो लोग? तभी Ash कहता है, तुम भूल गए लगता है गो, जो मास्क मैन जिसने मेरे Greninja को ट्रेन करा है उसने मेरे Greninja को हराया हुआ है और उसके डैड ने मेरे लुकारियो को। तभी गो कहता है, तो तुम्हें सबसे पहले इनसे लड़ना चाहिए, नहीं तो अगर तुम इनको नहीं हरा पाए तो अपने डैड को कैसे हराओगे। तभी Ash कहता है, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो गो। तभी Ash कहता है, अब हमें सबसे पहले चलना पड़ेगा मास्क मैन से लड़ने। तो गाइस Ash vs dad का पार्ट नाइन यहीं पे खत्म होता है। तो गाइस नेक्स्ट पार्ट अगले संडे को आ जाएगा और Ash वर्सेस ब्रदर का पार्ट टू भी जो है ट्यूसडे को आ जाएगा, तो उसके लिए भी रेडी रहिएगा। और अभी तक आपने video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो जरूर कर लीजिएगा और video को शेयर भी याद से कर दीजिएगा। तो चलिए फिर वीडियो एंड करते हैं।